Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो आज हम बात करने वाले JK Lakshmi Cement के बारे में। तो नाम से ही पता चल गया होगा कि ये कंपनी सीमेंट का काम करती है और मैं आपको इसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन बताऊंगी और फिर आपको पता चल जाएगा कि आपको एक कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर और भी कोई कंपनी जिसके बारे में आपको एनालिसिस चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वैसे भी हमने 80 से 90 कंपनीज में डिटेल एनालिसिस बताया हुआ, तो आप वो भी देख सकते हो। कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी क्या मैन्युफैक्चर करती है? Cement. JK Lakshmi Cement Limited is a cement manufacturer. तो कंपनी सिर्फ सीमेंट बनाने का काम करती है। कंपनी डेटा के बारे में बात करेंगे, पीई पीबी देख लेंगे। कंपनी सेक्टर का पीई है 27.66 और पीई जो कंपनी का पीई है, ये शेयर का पीई है वो है 15.81। तो अगर आप सेक्टर के पीई से कंपेयर करते हो ये शेयर के पीई को तो आपको अभी सस्ते भाव में मिल रहा है। सेक्टर का पीबी भी 2.47 है और पीबी रेशो जो कंपनी का पीबी रेशो 2.32, तो लगभग लगभग सिर्फ थोड़ा सा ही, मतलब थोड़ा सा ही कम है सेक्टर के पीबी से। डिविडेंड यील्ड है, सेक्टर का डिविडेंड यील्ड है 1.10% और कंपनी का, कंपनी भी डिविडेंड देती है वो भी 0.74% ये कंपनी डिविडेंड देती है। और कम, कंपनी स्मॉल कैप है, मतलब अभी जो इसका मार्केट कैप है वो सिर्फ 3923 करोड़ का है। तो आप समझ सकते हो मतलब कंपनी अभी स्मॉल कैप है और लोग है वो स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करने में मतलब ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। क्यों? क्योंकि मतलब उन्हें लगता है कि आज ये स्मॉल कैप है और अगर इस कंपनी में ग्रोथ दिखी तो ये कुछ 3 4 या 5-6 साल बाद तो ये थोड़ा मतलब और भी साल बाद जब ये मिड कैप या लार्ज कैप में आएगा तो उस टाइम ये कंपनी का शेयर प्राइस कितना ज़्यादा बढ़ जाएगा। वो ग्रोथ दिखती है कंपनी में, उस वजह से लोग स्मॉल कैप में ज़्यादा दिल, दिलचस्पी लेते हैं। तो कंपनी का, कंपनी स्मॉल कैप है और इसका मार्केट कैप है 3923 करोड़ का। फाइनेंशियल ट्रेंड देख लेंगे। फाइनेंशियल ट्रेंड में आप रेवेन्यू देखें हर साल इंक्रीज हो रहा है, एक भी साल ऐसा नहीं जहाँ पे रेवेन्यू कम हुआ है। मतलब कंपनी का जो सेल्स है वो हर साल, हर साल, ठीक है, क्वार्टरली नहीं, हर साल इंक्रीज हो रहा है। 2017 में three, three point zero five thousand crore का उनका रेवेन्यू था और वो इंक्रीज होके three point eight two thousand crore हो गया इन 2018।
2019 में 4.37 थाउजेंड करोड़ हो गया और, और 2020 में इतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं है, 4.41 थाउजेंड करोड़ का हो गया है 2020 में 4.41 थाउजेंड करोड़। और आप प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट में थोड़ी मतलब अलग ही आप अलग ही ट्रेंड दिखेगा, जहाँ पे 2017 में 0.08 थाउजेंड करोड़, लेकिन 2018-19 में गिर गया है वो 0.08 से 0.05 थाउजेंड करोड़, यहाँ पर भी 0.05 थाउजेंड करोड़। भले ही कंपनी का कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, कंपनी का सेल्स इंक्रीज हो रहा है, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट गिर रहा है। यहाँ पे कंपनी ने मतलब क्या बोलते हैं, ज़्यादा ही एक्सपेंडिचर क्या है अपनी खुद की कंपनी को ग्रो करने के लिए, उस वजह से जो प्रॉफिट है वो कम है, जो नेट प्रॉफिट है वो कम है। लेकिन 2020 में देखिए इतना कुछ मतलब 4.37 से 4.41 थाउजेंड करोड़, मतलब इतना रेवेन्यू इंक्रीज नहीं हुआ, लेकिन आप प्रॉफिट देखिए 0.05 थाउजेंड करोड़ से 0.24 थाउजेंड करोड़, कितनी अच्छी मतलब कितना अच्छा इंक्रीज हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न 46.21% और एक भी परसेंट मतलब एक 0.01% भी ये कंपनी ने अपने शेयर्स को प्लेज नहीं किया हुआ है। 46.21% प्रमोटर होल्डिंग का है, म्यूचुअल फंड होल्डिंग है 16.64%, DII है nine six point two one percent, F I I जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल वाले इन्वेस्टर्स है उनका परसेंटेज है 9.92%, रिटेल एंड अदर्स का है 20.99%। तो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा होल्डिंग तो प्रमोटर्स की है 46.21%। फिर भी फॉर सेफर साइड बोलते हैं कि 51% तो होना ही चाहिए प्रमोटर्स के पास, लेकिन इनके पास 46.21% है फिर भी। और यहाँ पे इन्होंने अपनी जो होल्डिंग्स है वो इंक्रीज़ की है, जैसे कि पिछले साल के जून क्वार्टर में, I mean जून 2019 में 45.93% था, और वो ये मार्च क्वार्टर में, मार्च 2020 में 46.21% है और अभी भी उतना ही है। तो हो सकता है अगले में भी वो अपना आई I mean mean, अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करे और उस टाइम शेयर का प्राइस भी अच्छा खासा इंक्रीज हो सकता है। रेवेन्यू स्टेटमेंट मार्च 2020 में कंपनी का सेल्स क्या था, 1137 करोड़ का इनका सेल्स था। जून 2020 में एज यूजुअल बहुत सारी मतलब जून 2020 में बहुत सारी कंपनी का सेल्स गिरा है, कोई डाउट नहीं है, और उसमें कोई और वो शॉक वाली बात भी नहीं, क्योंकि लॉकडाउन था, कोरोना था, उस वजह से ऑलमोस्ट हर कंपनी की सेल्स नीचे गिरी है।
और जो जून और जो सितंबर 2020 है उसमें इतना इंक्रीज नहीं, आई I mean mean, थोड़ा सा डिक्रीमेंट है, one point, I mean one thousand one hundred and thirty one crore का इनका सेल्स है और यहाँ पे मतलब छः कुछ छः लाख का कुछ मतलब नीचे है। अदर इनकम देखेंगे कंपनी की तो वो भी जून 2020 में कम हुई है, 17 करोड़ और यहाँ पे 19 है। तो टोटल इनकम अगर आप देखोगे तो 1156 है और अब सितंबर 2020 में 1149 है। टोटल एक्सपेंडिचर्स अगर आप एक्सपेंडिचर देखोगे तो वो भी उतनी ही है, यहाँ पे 962 करोड़ और सितंबर 2020 में एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो गया 964 करोड़ का। Earning before interest and tax तो कम आना ही है, कंपैरेटिव करो अगर मार्च 2020 से। यहाँ पर 194 जो मेन इनकम होती कंपनी की टैक्स और लैब, टैक्स और इंटरेस्ट हटा के वो थी 194 करोड़ की। और अब कंपनी की जो मेन इनकम है जो सितंबर में थी, अभी नहीं जो सितंबर में थी वो है 185 करोड़ की। तो और इंटरेस्ट और टैक्स हटा के कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो है 92 करोड़ का। अगर आप मार्च 2020 से अगर आप कंपेयर करते हो तो हाँ नेट प्रॉफिट नीचे आया क्योंकि सेल्स में थोड़ी सी डिक्रीमेंट और एक्सपेंडिचर में थोड़ी सी इंक्रीमेंट है, तो उस वजह से जो सेल्स है वो नीचे आ गया है। 98 करोड़ का इनका नेट प्रॉफिट था मार्च 2020 में और अभी 92 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। पर शेयर रेशो, तो यहाँ पे हम क्वार्टरली वाइज नहीं देखेंगे, जो रेशोज है वो ईयरली वाइज होता है। मार्च 2000 EPS earning per share company की देखो आप कितनी ज़्यादा इंक्रीमेंट है, 4.69 रुपीज़ पर शेयर में मुनाफा, मतलब इतना, इतना आप कमाते हो। और अब मार्च 2020 में दो साल बाद अगर आप देखते हो तो 21.08, मतलब कितना ज़्यादा मुनाफा है। बुक वैल्यू भी कंपनी की बहुत ही अच्छी इंक्रीज हुई है, 122.75 से 125.49, मतलब आजू बाजू एक तरह से। और मार्च 2020 में 143.08 रुपीज़। तो कंपनी बुक वैल्यू क्या दर्शाता है कि कंपनी के जो एसेट्स है वो इंक्रीज और कंपनी की लायबिलिटीज डिक्रीज हुई। और आगे डेट टू इक्विटी रेशो में बताऊंगी कि कंपनी की लायबिलिटी सच्ची में डिक्रीज हुई है, उस वजह से कंपनी की जो बुक वैल्यू है वो अच्छी खासी इंक्रीज हो गई है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन तो वो भी अच्छा खासा इंक्रीज हुआ, क्योंकि हर साल अगर आप देखोगे ना, भले ही ये क्वार्टर में डिक्रीज हुआ है, लेकिन हर साल अगर आप देखोगे तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन इंक्रीज हुआ है। इंक्रीज हुआ है क्यों? क्योंकि कंपनी का सेल्स हर साल इंक्रीज हुआ है।
मार्च 2018 में 13.35 परसेंटेज, 2019 में थोड़ा सा डिक्रीज हुआ 11.85 परसेंटेज, लेकिन मार्च 2020 में अगर आप देखो तो 19.34 परसेंटेज, कितना अच्छा इंक्रीमेंट है। उसके बाद ऑपरेटिंग मार्जिन, जो कंपनी के ऑपरेशंस है वो भी हर साल इंक्रीज हो रहे हैं। ऑपरेशंस क्या होते हैं, मतलब कंपनी के प्रोजेक्ट्स, एक तरह से इंपॉर्टेंट चीज़ है कंपनी के लिए। कंपनी की सेल्स इंक्रीज होगी, you mean company के प्रोजेक्ट्स इंक्रीज हो रहे हैं तो कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन भी इंक्रीज होगा। 7.82 से 2019 में थोड़ी सी गिरावट है 6.96, और उसके बाद ऑपरेटिंग मार्जिन देखिए direct double 14.30 percentage. Net profit margin भी कंपनी की इंक्रीज हुई है, 1.15 परसेंटेज से गिरी है 0.94 और 2020 में 5.79 परसेंटेज अच्छी खासी इंक्रीज हुई है। Return ratios, return on equity, मतलब कंपनी की जो टोटल इक्विटी है उसके प्रॉफिट पे कितना रिटर्न आ रहा है, तो वो भी बहुत अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है, 3.82 परसेंटेज से 3.45 परसेंटेज और अब आ गया है 14.70 percentage. R O C, return on capital employed, company की जो ओवरऑल कैपिटल है तो कंपनी कितना एफिशिएंटली वो कैपिटल से प्रॉफिट कमाती है, आर ओ सी का वो मतलब होता है। और कंपनी बहुत एफिशिएंटली प्रॉफिट कमा रही है, उसी वजह से हर साल आर ओ सी इंक्रीज हो रहा है 8.14 परसेंटेज से 8.55 परसेंटेज और अब आ गया direct 18.03 percentage. Return on assets, assets से कंपनी को उस पर कितना रिटर्न आ रहा है, 1.08 परसेंटेज इन मार्च 2018, वो थोड़ा सा गिर के 1.01 हो गया, लेकिन मार्च 2020 में 4.80 परसेंटेज, तो कंपनी की अच्छी खासी रिटर्न ऑन एसेट्स है। करंट रेशो और क्विक रेशो वो भी इंक्रीमेंट में, और वो हमेशा इंक्रीमेंट में होना चाहिए। वो क्या बताते हैं कि कंपनी जो अपने शॉर्ट टर्म डेट है वो अच्छे से मतलब पे कर रही है उनको, और कंपनी का कैश फ्लो अच्छा है। मार्च 2018 में 0.72 था, वो डिक्रीज होकर 0.65 हुआ, लेकिन अब फिर से इंक्रीज हो गया 0.74। क्विक रेशो 0.48 से 0.42 डिक्रीज होकर अब 0.46 हो गया है। तो कंपनी के जो लिक्विडिटी रेशोज है वो भी अच्छे हैं। लेवरेज रेशोज, कंपनी का डेट टू इक्विटी, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कंपनी का डेट सच्ची में डिक्रीज हुआ है और बहुत इंपॉर्टेंट रेशो है ये कोई भी कंपनी के लिए कि कंपनी अगर ज़्यादा लाइबिलिटी वाली तो हम नहीं कर सकते, वो कभी भी हाथ खड़े कर ले और हमारे पैसे डूब सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कंपनी के डेट डिक्रीज हो रहे हैं 1.57 से 1.116 और अब मार्च 2020 में हो गया 0.87, तो कंपनी का डेट भी डिक्रीज हो रहा है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वो इंक्रीमेंट में, और वो हमेशा इंक्रीमेंट में ही होना चाहिए। क्यों? इसका मतलब क्या है कि कंपनी मतलब कितना कितना एफिशिएंटली इंटरेस्ट पे कर रही है और मतलब और अगर डिक्रीजिंग में हो तो इसका मतलब कंपनी अच्छे से इंटरेस्ट पे नहीं कर पा रही है और वो कंपनी के लिए मतलब एक नेगेटिव बात है। लेकिन यहाँ पर कंपनी का जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वो इंक्रीजिंग ट्रेंड में, तो ये कंपनी के लिए पॉजिटिव बात है। ग्रोथ रेशियो, लेकिन अगर आप ग्रोथ रेशियो देखोगे तो वहाँ पर डिक्रीमेंट दिखेगा। Three year C A G R sales compound annually growth rate, अगर आप तीन साल का एवरेज करते हो तो उसमें आपको डिक्रीमेंट दिखेगा। मार्च 2020 में 22.22 और जबकि मार्च 2019 में 27.98 परसेंटेज था। ये आप तीन साल का अगर आप एवरेज निकालते हो तो उसमें आपको डिक्रीमेंट दिख रहा है। और, और नेट प्रॉफिट में भी अगर आप देखोगे तो वहाँ पर मार्च 2018 में नेगेटिव में था, लेकिन 2019 में अच्छा खासा इंक्रीज हो गया और 2020 में फिर से वो नीचे आ गया है। तो यहाँ पे ये एक नेगेटिव बात है, अगर आप तीन साल का एवरेज निकालते हो तो वहाँ पे आपको मतलब कम देखने को मिल रहा है। Financial highlights, earning before interest and tax अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हर साल इंक्रीज हो रहा है। मतलब जो कंपनी की जो मेन इनकम होती है जहाँ पे इंटरेस्ट टैक्स नहीं होता, तो वो कंपनी की इंक्रीज हो रही है हर साल। तो नहीं, 2018-19 में डिक्रीज हुई है क्योंकि 472 करोड़ था और 2019-20 में बहुत ही अच्छी खासी इंक्रीज हुई 722 करोड़, जो कभी नहीं थी। मतलब इन अगर आप पाँच साल में देखो तो कभी उतनी इनकम नहीं थी। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर आप देखोगे तो 2015-16 में तो वो नेगेटिव में था, फिर इंक्रीज इंक्रीज और थोड़ा सा डिक्रीज। 18-19 में एज यूजुअल सब कुछ डिक्रीमेंट है। और 2019-20 में देखिए 235 crore profit after tax, tax के बाद जो प्रॉफिट होता है वो बहुत ही अच्छा इंक्रीमेंट है। कंपनी का टर्नओवर हर साल इंक्रीज हो रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कंपनी का हर साल टर्नओवर इंक्रीज हो। 2988 करोड़ था इन 15-16, वो इंक्रीज हुआ 3330, उसके बाद 3582 करोड़ और फिर 3940 करोड़। और अब 2019-20 में कितना है उनका टर्नओवर, 4904, 4094 करोड़ का उनका टर्नओवर है। तो हर साल कंपनी का टर्नओवर इंक्रीज हो रहा है। पावर कंजम्पशन, तो पावर कंजम्पशन यहाँ पर डिक्रीमेंट में है। क्यों डिक्रीमेंट में है? तो ये कोई नेगेटिव बात नहीं है, अच्छी बात है कि कंपनी जो है वो जो कम पावर यूज़ कर रही है और कंपनी अपने जो जो भी उनका I mean cement बनाने के लिए मतलब जितनी भी पावर लगती है उसमें ना मॉडर्नाइजेशन ला रही है, नई नई चीज़ें ला रही है जिसकी वजह से पावर कम यूज़ हो रही है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है।
मार्केट प्राइस कंपनी का फाइव ईयर हाई कितना है? Five thirty six point ninety five और अभी three hundred and forty five point thirty five rupees का इनका आई I mean mean, अभी आज का करंट मार्केट प्राइस है। और आज 3.58 परसेंटेज का इसने मूवमेंट दिया है 11.95 परसेंटेज की वॉलेटिलिटी थी। तो आप इसमें इंट्राडे भी कर सकते हैं अगर आपको मतलब पर शेयर इतना प्रॉफिट चाहिए हो तो। रोज़ रोज़ नहीं मिलता है वो तो स्वाभाविक बात है, पर अगर आपको लगे कि आज चांस है, आज सीमेंट पे कुछ अच्छा न्यूज़ आने वाला है या आज जा सकता है, आज पूरा मार्केट ऊपर जा रहा है, तो आप कर सकते हो। तो क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए? तो हाँ, जिस तरह से जिस तरह से रेशोज़ बता रहे हैं, मतलब जिस जिस तरह से हमने fundamental analysis देखा तो उस तो हमें अभी इन्वेस्ट कर देना चाहिए ये कंपनी में, क्योंकि अभी अगर आप फाइव ईयर हाई से देखो तो आपको ये सस्ते में मिल रहा है। और अगर आप ओवरऑल अगर आप पी रेशो देखो तो उसमें भी अगर आप देखो तो वहाँ पर भी आपको सस्ते में मिल रहा है। लेकिन आप कभी भी इन्वेस्ट करो तो सारा पैसा एक बार में मत डाल दो। अगर आपको दस शेयर खरीदने तो आप तीन अभी खरीदो, और उसके बाद अगर शेयर का प्राइस गिरता है, अगर मार्केट क्रैश होता है, मार्केट थोड़ा सा करेक्शन करता है, तो सारा स्वाभाविक बात है सब कुछ नीचे आएगा, तो तब आप थोड़े और शेयर खरीदो। ऐसा नहीं कि आप ब्लॉक कर दो पैसे को एक साथ में, थोड़ा थोड़ा करके आप इन्वेस्ट करो और आप जेके लक्ष्मी में इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि कंपनी में ग्रोथ दिख रही है। और अगर और इसी तरह अगर अच्छी अच्छी न्यूज़ आए, अगर वो अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स ले, तो आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please like and share and subscribe our channel.